पर्यावरण प्रेमियों को Supreme Court ने बड़ी राहत दी है। जी हां, Mumbai की Aarey कॉलोनी में पेड़ों की कटाई पर Supreme Court ने फौरी तौर पर रोक लगा दी है। छात्रों की ओर से दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए Supreme Court ने ये बड़ा फैसला सुनाया। अदालत ने सुनवाई के दौरान Maharastra सरकार से संजय गांधी वन के स्टेटस के बारे में पूछा और आदेश दिया कि आप अभी कोई भी पेड़ नहीं काटेंगे। साथ ही अदालत ने कहा कि सवाल ये नहीं है कि एक फीसदी पेड़ कटे हैं या ज़्यादा, जो गलत है वो तो गलत है। अदालत के इस आदेश पर Maharastra सरकार ने अदालत को भरोसा दिया है कि अब वह कोई भी पेड़ नहीं काटेंगे। इस मामले की सुनवाई 21 अक्टूबर को होगी। इतना ही नहीं, Supreme Court ने Maharastra सरकार से अभी तक काटे गए पेड़ों का स्टेटस भी मांगा है। दरअसल Aarey कॉलोनी में मेट्रो सीट के लिए Mumbai police, metro rail corporation और ग्रेटर Mumbai म्युनिसिपल कॉरपोरेशन 2700 पेड़ों को काटना चाहते हैं। सुनवाई के दौरान Maharastra सरकार ने माना कि 1500 से ज़्यादा पेड़ों को अब तक काटा जा चुका है। हालांकि याचिकाकर्ताओं का दावा है कि 2500 से ज़्यादा पेड़ों को सरकार ने काट लिया है। इससे पहले जंगलों की कटाई का विरोध कर रहे लोगों सहित Shivsena नेता Priyanka chaturvedi को पुलिस ने हिरासत में ले लिया था। Aarey मिल्क कॉलोनी में Mumbai के कई इलाके आते हैं और इस क्षेत्र में कई फिल्मों के शूटिंग भी हो चुके हैं। इस कॉलोनी की नींव देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने रखी थी और यहाँ पेड़ भी लगाया था। तो ये राहत की खबर है Mumbai के उन वासियों के लिए या देश के किसी भी वासी के लिए जो पर्यावरण से प्रेम करते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल का आइकन है उसे दबाना ना भूलिएगा। धन्यवाद।